इस क्वेश्चन में हमें नंबर ऑफ इंडिविजुअल्स निकालने हैं जो एक्सपोज्ड हो C2 से पर C1 से ना हो, बट नॉट आ जाता है। जब भी बट नॉट आ जाए तो मैं इस सेट को इस सेट से माइनस कर देता हूँ। मेरा केमिकल C2 वाला सेट है सेट बी, केमिकल C1 वाला सेट है सेट ए, तो ये हो जाएगा मेरा एन बी माइनस ए। हमारा बी माइनस ए का फॉर्मूला होता है N B minus N A intersection B. यहाँ पे बी की वैल्यू है मेरी एन ऑफ बी, यानी C2 के जो नंबर ऑफ पीपल हैं वो है 50। जो ए इंटरसेक्शन बी है यानी C1 और C2 दोनों के हैं वो है मेरे 30। वैल्यूज पुट करें हम तो ये आ जाता है 20। तो 20 पीपल है मेरे जो C2 से एक्सपोज्ड है पर C1 से नहीं है।